नेक्स्ट कॉलर है नीतु जी सिकंद्राबाद से स्वागत है आपका हलो मैंनम नमस्ते जी नमस्कार मैं मुझे नहीं प्रॉब्लम है कि मेरे ना बाल हो टूट रहे हैं मेरी उमर तीस साल है ठीक है जी बाल किसी के टूटे या वहां से किसी के निकले इन बच्चों के लिए बच्चीों के लिए बड़ी परिशानी होती है यह किसी का हाइट नहीं बढ़ती है जो अंडर एज है सबकी नहीं आप नहीं उनके लिए एक खुद्रत ने एक तुफ़ा दिया है उसे कहते हैं सफेज गान मौरिंगा वो ले लीजे एक ग्राम रोदा पानी मिलाकर दूद में मिलाकर या नारियल पानी मिलाकर एक ग्राम रोदाना लिया करें यह रो मैटेरियल है इसको पाडर बना लें और एक एक ग्राम रोदाना इस्तमाल करें आपको फाइदा मुम्किन है पटादी से हैं सुरेश शंद्जी स्वागत है आपका कमर में कब से दर्द है दो साल होगा आपके उम्र क्या है लहतर साल ठीक है आँ देखिए बहुत महनती किसान लग रहे हैं आप मुझे तो आप कुछ भी करते हों अगर महनत करते हों तो महनत छोड़ दें दो चार महने के लिए बिलकुल महनत ना करें और ऐसा ये कुर्सी वाला जो शोचाले होता है ये आप लगवालें अपने घर में अगर आप हमेशा हमेशा अच्छे रहना चाहते हैं और वही मैं बताऊंगा आपको भी एक प्रोग्राम में दस्यों बार बताता हूं कि किसी को अगर गौंद्स-या यानि काला गौंद्स मिल जाए असली इसे काला गौंद्स-या भी कहते हैं लेकिन बेंतहा नकली मिलता है आप सौ ग्राम खरीद लें असली मिल गया तो काफी होना चाहिए, आपके रोग के लिए. यह च्वादा पंद्रा रुपे रोज की दुआई है, एक ग्राम च्वादा पंद्रा रुपे का तक्रीबं मिलता है, मेंगा भी मिला तो. आदा ग्राम सुबह खाईए, आदा ग्राम शाम और सौ ग दरमवीर जी स्वागत है आपका जी मैम नमस्कार जी नमस्कार जी नमस्कार पूछना आए कि मेरे एक टीटी यान गैस बनता मुझे उल्टी आती है कि कब से तकलीफ है आपको यह कम से तो मोच भी है इस ताल लगबग आपकी उम्र क्या है जी मैंने कि 20 साल हो चुगी मुझे इस रोग आपकी उम्र क्या है उम्र के 40 साल ठीक है उम्र सारी गुजारी इसके उतामे मौमिन 24 साल है और 20 साल तो आपकी इस रोग को हो गए वो जाना सुबह उटते ही एक पीस आप खाया करें बेल पत्थर का मुरबबा मिलता है पत्थर बेल पत्थर कहते हैं जो अभी ऑफ सीजन है दो महीने बाद शायद मिलेगी अभी उसका मुरब्बा मिलेगा है एक पीस सुबह उटते खालिया करिए और पानी पिया करिए गरम पांच बार आपकी इस परिशानी में फायदेमन हो सकती है जी तो दरमवीर जी इतने सालों से आपको गैस की प्रॉब्लम है और जैसे कि आपने कहा कि आपको डाइजस्ट नहीं हो पाता है खाना तो अब ठीक आप हो सकते हैं अगर आप ये नुसके अपनाते हैं एक बात मैं यकीन कर सकती हूं कि आपने लिख ली होगी अगर चूक से भी ज्यादा फ्रेंच्वाइजी इसकी देश भर में हैं जिसके फाउंटर प्रमोटर हैं हकीम सुलेमान खान साहब जो लाइव आप सभी के साथ जुड़े हुए हैं आई बात करते हैं अगली कॉलर से स्वागत है आपका विरेंदर जी स्वागत है आपका जी नमस्कार कहां से बात कर रहे हैं मैं लीपुर से बोल ला हूं जी आपका सवाल क्या है आपकी उम्र क्या है अरे बालो में खुसकी रहा मेरे वो रूशी जो जा बालो में हाजी ठीक है भीमारी है ये मेरे जारे जी बालों में जो रूसी है उसके लिए तो आप देशी घी होता है जो महिलाएं घर में निकाल लेती हैं बालाई जमा करके ना दूद की बालाई जमा करके जो घी निकाल लेती है ये घी रात को लगा कर सो जाय करिए सर में और सुबह को घुसल कर ल सो सकते हैं. ये एक हफ़ता करेंगे तो इससे निजात मिला मुम्किन है. अब जो पैरों की गुद्गुद्धी है तो इसमें आप मेहनत चाहते ना किया करें. और देखिए ऐसे सीधे खड़े हो जाएं. और अपने घुटने भी ऐसे जोड़ ले ठीके? और पैर भी ऐसे जोड़ ले. और सीधे खड़े होके बगर घुटने मोले अपने पैर चुने की कोशिश करें. चूने लगेंगे आप दिन में पांच बार चुईए अपने पैर और इससे आपकी पैरों की गुद्गुदी भी ठीक होना मौकिन है पेट की परिशानी में अपने गराडी से कहिए कि जो भी आप के घर में खाना बनाती हैं उन से कहिए कि कंजूसी छोड़ गए और यह इत्ता सा लहसन और इत्ती से इत्रक और इतना ही लहसन डालें फिर देखें आप जिस दिन खाना खाएंगे उस दिन से आपको पेट की तकलीफ में पायदा होना शुरूर हो सकता है जारखंड से हैं प्रदीब ज्ञा स्वागत है आपका जी नमस्तार जी नमस्कार जी मुझे खुजली की परिस्तानी है तो जब आपको खुजली होती है तो क्या कोई दाग आ जाते हैं दाने निकला आते हैं थोड़ा दाब जैसा दाग जी अलसी खरीदें दो तीन सो ग्राम अलसी खरीद ले और इसको सासूफ कर ले ना कंकर वंकर बहुत मिला जीते हैं तो हलका सा भून ले और फिर इसका पौडर बना ले और ये एक चमच ले छोटा चाय का चमच आधा ये एक चमच ले और इसमें एक चुटकी में जितना खाने का सोड़ा होता है ना किचन में वो मिला कर वो जाना एक बार इसे खाया करें और पांच बार गरम पाने पिया करें आपकी परिशान ठीक होना मुपकिन है जी बनारत से हैं जोया स्वागत है आपका है अलो हान जी असलाम अलेक्ट मुखीन साम जी वाले सलाम दीती रही है हम मेरी उमर्दा साथ है मेरी हाइट नहीं बढ़ती है हम पथले बहुत है दोनों चीज़ें पतला होना हाइट ना बढ़ना महासे होना और बाल ना बढ़ना इसके लिए खुदरत ने एक गौन पैदा किया जिसको सफेद गौन मौरिंगा कहते हैं सफेद गौन मौरिंगा अभी आप अंडर हैं जहें आपको फाइदा हो सकता है यह गौन मौरिंगा सफेद वाला ही लेना इसमें लोग कुछ भी दे देते हैं कोई पीला सा होता है वो दे देते हैं कोई लाल सा होता है होता है वो जिते सफेद गौन मौरिंगा की असली होता है कोई नकली ना देते मैं जिम्मेदार नहीं इसकी राव मैटेरियल है कुद्रती गौन है जो ऐसे चाटो तो थोड़ा खारा खारा सा लगता है ठीक है इसको आप पाउडर बना लें और एक गिराम रोजाना पानी में मिला कर दूद में मिला कर लें आप दूद में मिला लें और शक्कर होकर भी डालें अपने जायके की रोजाना एक बार लिगया करें आपको फायदा होना मुम्किन है तो जोया आपको फायदा जरूर हो जाएगा आप ये नुसके अपना लेजेगा और पीड़बै कॉल के जरी हमें जरूर बताइएगा कि आपको कितना लाभ मिला है आई बात करते हैं अगले कॉलर से स्वागत हैं आपका हालो हालो जी कमल आपका सवाल क्या है नमस्कार जी नमस्कार मैंने आप मंगवाया था आपसे ग्रों मेंगा और जतून का फिरका ठीक है तो नहीं वाइक का प्रॉब्लम थी इसके स्किन लूज होगी थी बेस की हां और वो लेना और मझे डाइबटी जा अच्छा उनको फाइदा हुआ हां उनको आगे से तो फरका थोड़ा आपको डाइबटीज है हां तो मैं वो हां उम्र किया है आपकी 55 तो लिया नहीं आपने जैतून का सिरका लेना शुरू किया हां जी लिया है तो कुछ तो फाइदा शुरू हो गया होगा है हां उससे कुछ तो फाइदा है ठीक है और कोई सवाल बिटा है कुछ और सवाल थे आपका मैंने मैं गौन कमरिंगा ले सकता हूं के नहीं जी गौन मोरिंगा जी ले सकते हैं या नहीं मैं कहता हूं कि चेहरे पर रौनक आती है जाईयां चली जाती है पेश्टर लोगों की और महा से कद्ध दुश्मन है यह हाइट के लिए बहुत अच्छा बालों के लिए बहुत अच्छा है और आप भी ले सकते हैं कि जैतुन का सिर्का आप लिया करें कि डायबटीज का पूरी तरह अच्छी हो जाए जो इसकी में मदद करता है और आपको सारी जिल्दगी सेहतमन रखता है वो दवाएं भी लें जो आपको डॉक्टर देता है और बड़ा अच्छा किया आपने फीडबैक कॉल देदी जी माचल से हैं अगले कॉलर स्वागत हैं आपका इधनन जे आपका सवाल क्या है जब हम पूरे शरीर में प Cisco होता है जी आप की उम्र क्या है पिचाट साल है और ये दर्द आपको कब से है? मैं चार-पांच साल से. चार-पांच साल से पूरे शरीर में दर्द रहता है. क्या नाम बता है? गगन डाकू? जी, ऐसे ही कुछ नाम बता है. सरनेम होगा? अचा, दिखी गगन जी, पांच साल लगातार, क्या इलाज नहीं लिया होगा आपने? मुझे बड़ा अच्छ होता है, कि लोग कितनी तकलीफ परदाश करते हैं, और कोई रास्ता भी नहीं है. एक रास्ता है, यूनानी का रास्ता, खरेली नस्खे का रास्ता, और एक गौन खुदुरत ने पैदा किया है, जिसे गौन्सिया कहते हैं, मतलब काला हम लोग काल्सिया कहते हैं, लेकिन आधा इसे काला गौन्द आसान भाषा में कह सकते हैं, दखे यह असली लेना आपकी जिम्मेदारी नकली बहुत लगता है, कड़वा बहुत होता है, हलां कि ये 15-16 रूपए, 40£, 15£, 16£, मेहंगा भी मिला तो, एक दिन cares हिलाज है खी एक गिराम इतने का ही आता है और एक दिन में इतना ही हाज़ एक गिराम, सुबह आदा गिराम शाम, कड़वा बहुत होता, और नकली बहुत मिलता है, नाष्तिये और खाने के बाद आदा आदा कि आपको फायदा होना मुम्किन है केशब है हमारे साथ हिमाच्वल से स्वागत है आपका इस नमस्कार मैं नमस्कार मैं नेलम बोल रही हूं नेलम नाम है आपका अगी एह सब्सक्राइब अच्छा ठीक है ने ने ना गौंद्श्या लिया था हां हां करना मिंड्या है तो मुझे काफी अराम है और एक न बेटे के मिये मंगवाया था स्वाट मर्हं है हां अब कली अगिक्ष्ट है यह देल्सक्राइब करके लगवाई है ने रखनार पर एक बेटे की एक बेटे की रसिए आइसाइट हुक का एक अंक्स्की हां हां और दूसरे एक बेटे की फोडी मेंटल प्रोवलम है अच्छा दोनों के उम्र क्या है? दोनों के उमर सेन हैं, जुडबा है दोनों क्या उम्र है? सब्साल और कोई सवाल? एक सवाल मेरा और एक मेरे भाइ है ना उनकी एज है 15 साल के लिए भी तो थे जते है तो आप ना जाती है जलनी होती है कारी जखम हो जाते है थे खॉझाँ ने अनुका अपना बेटा डॉक्तर है is तो बहुत द्वाइट अखेक अपना वेटा थे हैं के लिए हुझा है सारे सवाल आप बताईए मुझे एक एक करते वह सारे सवाल है और यह हमारी वीवर्स को काफी फायदा है बताईए क्या सवाल है जी पहले तो इन्हें बहुत जादा फायदा हो गया है रॉम माटिरियल से और इन्होंने अपने बच्चों के लिए पूछा है जुड़वा और दूसरे जो हैं उनकी आँखों में दिक्कत है एक आँखिया इसे ड्वीक है जिनकी आँखों की रोशनी कम है उनको आदा से एक गिराम सफेद जौन मौरिंगा गाजर के जूस में पिला कर रोजाना एक बार पिलाया करें जब गाजर का जूस ना मिले तो सौफ के पाणी में मिलाकर सौफ उबालकर उसके पाणी में मिलाकर लाया करें दूसरा सवाल जिनकी दिमाः ही हालत अच्छी नेहीं है उस बच्चे के लिए एक नुस्खा लिख लीजए मैं ठहर ठहर करें बोलता हूं आप लिख लीजए तीन सो ग्राम आवला और दिrichten सो ग्राम आपको लेना है छोटी हड और है दिर सो ग्राम छोटी हड És अ्च्छ estado हड को पहले खी में या बदाम के तेल में या आरणडी के तेल में भून कर फिर इन सब के साथ पौडर मिलाना है और इसमें चालीस गिराम छोटी इलाची मिलाकर पौडर बना दीजे और एक चम्मस्ष नहार मूँ उस बच्चे को जिसको दिमागी परिशानी है खिलाया करें तो काफी टाइम जाके इनको फाइदा होगा जो इलाज करना चाहें करते रहें लेकिन यह दरूर दिया करिए जी हातों में जलन खारिश होती है एक इनके रिलेटिव हैं उनके उन्होंने सैनेटाइजर का इस्तिमाल जादा किया उनको कप्सुल हुसन सुलेमानी एक सुब कि टकुछ प्राइद कर दो का झाली है लेकिका खुच्छ जाद झाली है उनके इनके लिग चाहें जा हुब झाल करते लेकिन हैं Yogयो फु़ सुब match करते हो जे च जो, जाके सम्माल बादा को कि उनके बाराई होईदा बार शुबुग!